Welcome to science masti. Science masti के ऑनलाइन क्लासेस में आप सबका स्वागत है। और जो ये कारवा चला था, जो कि एक कार, कारवा था और जो कि मेरा एक दृढ़ निश्चय भी था कि मैं आप लोगों को पूरा सिलेबस कवर कराऊँ, उसमें आज हम लोग छठे चैप्टर पर आ चुके हैं। और छठा चैप्टर भी अब ये लास्ट स्टेज में है। आपका जो है ह्यूमन ह्यूमन का जो control एंड कोऑर्डिनेशन है कंप्लीट होने वाला है और इसके बाद plant का control एंड कोऑर्डिनेशन हम पढ़ाएँगे। तो ह्यूमन के control एंड कोऑर्डिनेशन दो तरह से होते हैं, एक है ह्यूमन नर्वस सिस्टम और दूसरा दूसरा होता है उसका एंडोक्राइन सिस्टम, जिसको हार्मोनल सिस्टम भी हम लोग कहते हैं। तो आज हम लोग उसी के बारे में पढ़ने वाले हैं। चलिए तो हम लोग देख लेते हैं आज का ये नर्वस सिस्टम और एंडोक्राइन सिस्टम के बारे में। नर्वस सिस्टम क्या होता है कि message are in form of impulse over nerves. Message जो होता है वो इम्पल्स के फॉर्म में रहता है, नर्वेज के द्वारा जाया जाता है। एंडोक्राइन सिस्टम में क्या होता है, message are in form of chemical through blood. और एंडोक्राइन सिस्टम में होता है मैसेज केमिकल्स के रूप में जाता है और किससे होकर जाता है तो ब्लड से होकर जाता है। जो तुम्हारा नर्वस सिस्टम होता है उसमें मैसेज ट्रेवल फास्ट करता है, मैसेज होता है ट्रेवल फास्ट करता है। और जो तुम्हारा एंडोक्राइन सिस्टम होता है उसमें मैसेज होता है ट्रेवल स्लो करता है। Message of short term effect, message का जो इफेक्ट होता है वो शॉर्ट टर्म होता है, तुमको शॉर्ट टर्म इफेक्ट होता है नर्वस सिस्टम में, बट मैसेज होता है उसको एंडोक्राइन सिस्टम में लॉन्ग टर्म इफेक्ट होता है, मतलब लंबे समय तक होता है। फॉर एग्जांपल जो ग्रोथ हार्मोन है तो उसका क्या लॉन्ग टर्म तक इफेक्ट है। नीड ऑफ एंडोक्राइन सिस्टम। अब क्वेश्चन आता है कि एंडोक्राइन सिस्टम का आखिर ज़रूरत क्यों है, तो nervous system is not very efficient in controlling in controlling तो नर्वस सिस्टम जो है is not very efficient in controlling large number of organ at the same time for a particular job. जो नर्वस सिस्टम होता है ये एफिशिएंट नहीं है कि आपको सारे ऑर्गन्स को, बहुत ज़्यादा ऑर्गन्स को एक ही वर्क के लिए control कर सके। बट जो हार्मोनल सिस्टम होता है, एंडोक्राइन सिस्टम होता है, वो एफिशिएंट है ऐसे वर्क्स को करने के लिए। जैसे ग्रोथ हार्मोन्स में हमारा क्या होता है, हर ऑर्गन्स का ग्रोथ होता है और उसको उसको control कौन करता है, ग्रोथ हार्मोन करता है, अर्थात एंडोक्राइन सिस्टम करता है। Nervous is not meant for sending continuous message for long time period of periods periods. अब नर्वस क्या है, लगातार मतलब बहुत समयों तक के लिए आपको सेंडिंग मैसेज भी नहीं कर सकता, but endocrine system can easily send continuous chemical message in slow and steady manner. लेकिन जो तुम्हारा एंडोक्राइन सिस्टम होता है वो स्लो और स्टडी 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 वे में लगातार आपको केमिकल मैसेजेस देती हैं, देता है, जो इसका कि सबसे बड़ा एग्जांपल ग्रोथ हार्मोन है।
So endocrine system is better for controlling slow slow process such as body growth. तो एंडोक्राइन सिस्टम क्या है, बेटर है स्लो प्रोसेसेज में। चलिए इसके बाद अब आगे हम लोग देखते हैं, ध्यान से देखिए। अब हम लोग आए हैं plant हार्मोन में। तो plant में क्या-क्या चीज़ कोऑर्डिनेट करने की ज़रूरत होती है। नंबर एक आती है growth of plant, growth of plant कर लो, control करने की जरूरत है। Germination of seed, germination of seed को control करने की जरूरत होती है। Flowering, flowering of plant, flower जो plant का होता है उसको भी control करने की जरूरत होती है। रिपेनिंग ऑफ फ्रूट, फ्रूट के जो पकना होता है उसको भी control करने की जरूरत होती है। सीडिंग ऑफ लीव्स, पत्ते के झड़ने का भी कम अ, करने का control करना पड़ता है। और मूवमेंट ऑफ plant, plant का जो मूवमेंट होता है उसको भी। तो plant क्या होता है, plant का मूवमेंट सुनते ही अटपटा लगता है कि plant कैसे एक जगह से दूसरी जगह जाता है, नहीं जाता। तो plant can do movement, plant movement कर सकता है बट नॉट लोकोमोशन। लोकोमोशन का मतलब होता है कि moving from one place to another place, एक पैलेस से दूसरे पैलेस पे नहीं जाता है। अब एनिमल वर्सेस plant हम लोग देखते हैं कि एनिमल और plant के क्या वर्क है। एनिमल वर्सेस plant में क्या-क्या चीज़ होता है। Control and coordinated is more complicated in animal. अब देखो नर्वस सिस्टम है, एंडोक्राइन सिस्टम, तो हम लोगों में क्या बहुत बहुत मतलब आती है, कॉम्प्लिकेटेड है, बट plant में क्या सिंपलर है, simpler in plant. Animal have nervous system and endocrine system, system of hormone for control and coordination. तो एनिमल में क्या होता है, नर्वस सिस्टम और एंडोक्राइन सिस्टम दोनों होता है, होता है control एंड कोऑर्डिनेशन के लिए। लेकिन plant do not have nervous system, plant के पास नर्वस सिस्टम नहीं होता है। Different hormones are responsible for control and coordination, different जो हार्मोन्स होते हैं वो रिस्पॉन्सिबल होता है control एंड कोऑर्डिनेशन के लिए। Animals have a specific gland to secrete hormone, animals के पास क्या होता है, स्पेसिफिक ग्लैंड रहता है जो कि हार्मोन्स को सिक्रेट कर, सेक्रेट करता है। Plant do not have a specific gland for secretion of hormones, plants के पास स्पेसिफिक ग्लैंड नहीं होता हार्मोन को सेक्रेट करने के लिए, जबकि एनिमल के पास स्पेसिफिक ग्लैंड होता है हार्मोन्स को सेक्रेट करने के लिए। अब चलिए plant के हार्मोन्स क्या-क्या है इनका हम लोग देखते हैं। plant के पास ऑक्सीजन आता है जिसको आप लोग ग्रोथ ऑफ स्टेम करता है, फ्रूट एंड रूट्स के भी ग्रोथ में ऑक्सीजन काम करता है। जिब्रेलिन का भी काम है control करने का ग्रोथ ही स्टेम का, और ब्रेकिंग डोरमेंसी, डोरमेंसी के वक्त ये काम करता है। डोरमेंसी क्या होता है कि उस समय क्या होता है, सारे पत्ते झड़ जाते हैं और मेटाबॉलिक रिएक्शन जो होता है जिब्र जो होता है plant का वो कम हो जाता है, अर्थात plant बहुत कम खाना बना पाता है, बहुत कम वर्क कर पाता है, तो उस समय भी जिब्रेलिन वर्क करता है।
And seeds and growth of fruit, seeds और ग्रोथ ऑफ फ्रूट में भी इसका वर्क होता है। साइटोकाइनिन का काम क्या है, it controls growth of plant, यह control करता है ग्रोथ ऑफ plant को भी control करता है by cell division, functioning of stomata, breaking dormancy of seed, तो इन सब में भी इसका काम होता है। उसके बाद एब्सिसिक एसिड होता है, इसका काम है कि इनहेबिट, बहुत ज़्यादा मात्रा में अगर मानो पेड़ की लंबाई अचानक बढ़ गई तो इससे क्या होगा कि पेड़ हवा या किसी भी प्रकार से टूट के नीचे गिर जाएगा, तो इसलिए यह, यह बहुत ज़्यादा मात्रा में अचानक पेड़ के बढ़ बढ़ना भी रोकता है स्टोमेटा के फंक्शन में, और फिर प्रमोट करता है डोरमेंसी ऑफ सीड, इस सब में इसका काम होता है। होप करते हैं कि आपको वीडियोज अच्छा लगा हो। एक से दो वीडियो में पूरा क्लासेज अब एंड हो जाएगा control एंड कोऑर्डिनेशन का। तो मस्ती कीजिए, मज़ा कीजिए, आप ही लोग का, आप लोग के लिए ही ये सब चीज़ बनाया जा रहा है।